तो इससे अगले वीडियो में जो हमने पढ़े थे वो था इंट्रोडक्शन ऑफ cell. आज के हम पढ़ेंगे, आज पढ़ेंगे cell organelles and their functions, मतलब cell फंक्शन कैसे, कैसे करता है और उसके अंदर क्या-क्या ऑर्गेनल्स है। तो देखते हैं structural organise, organisation of a cell, मतलब कि एक cell का जो स्ट्रक्चर है वो कैसा है। Cell has special components called organelles, मतलब cell के अंदर बहुत सारा ऑर्गेनल्स होता है। एक cell खाली नहीं होता है, एक cell के अंदर बहुत सारा ऑर्गेनल्स होता है। वो organelles different kinds of function को कंप्लीट करता है। अभी वो फंक्शन कंप्लीट करता है इसीलिए हमारा बॉडी फंक्शन कर पाता है, क्योंकि हमारा जो बॉडी है वो cell से बना हुआ होता है। तो हमारा बॉडी का जो फंक्शन है, हम जो फंक्शन कर रहे हैं वो cell का फंक्शन है, और उस cell का जो फंक्शन है वो cell के अंदर जो डिफरेंट काइंड्स ऑफ ऑर्गन्स है, ऑर्गेनल्स है, वो वो सब फंक्शन करता है। जैसे कि हमारे बॉडी के अंदर लंग्स का एक अलग फ-, सा फंक्शन है, हार्ट का एक अलग फंक्शन है, ब्रेन का एक अलग फंक्शन है, स्टमक का एक अलग फंक्शन है, इंटेस्टाइन का एक अलग फंक्शन है। वैसे ही cell के अंदर ऐसा बहुत सारा ऑर्गेनल्स रहता है जो अलग-अलग फंक्शन को कंप्लीट करके एक cell का पूरा मैकेनिज्म जो है वो ठीक से चला पाता है। जैसे कि हमारा बॉडी का ये सब जो पार्ट है, इंटरनल जो ऑर्गन्स है, वो सब जब अपना अपना काम ठीक से करेगा तो हमारा बॉडी ठीक से चल पाएगा। वैसे ही cell का जो ऑर्गेनल्स रहता है वो अपना अपना काम जब ठीक से करेगा तब एक cell ठीक से फंक्शन कर पाएगा। अगर एक cell ठीक से फंक्शन कर, कर पाएगा तो एक बॉडी ठीक से फंक्शन कर पाएगा। क्यों? क्योंकि हम सबको पता है कि जो structural and the functional unit of our body of a living organism क्या है, cell है। तो चलते हैं, पहला क्या है? पहला है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। अब ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या, क्या है? Outermost cover of the cell which separates the cell inner components from the external environment. Outermost cover, ये जो बाहर का कवर है ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। क्यों? ये आउटर एनवायरनमेंट है, ये आउटर एनवायरनमेंट है और ये cell के अंदर का पार्ट है। तो ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसका पहला काम क्या है? पहला काम है कि इनसाइड जो मटेरियल्स है उसको आउटसाइड जो एनवायरनमेंट है उससे अलग करना। लेकिन ये सेमी परमिएबल है, सेमी परमिएबल है। Why? It allows some materials in और आउट, मतलब कि ये सेमी परमिएबल है, ऐसा नहीं कि बाहर का कोई भी चीज अंदर नहीं आ सकता कि या फिर अंदर का कोई भी चीज बाहर नहीं जा सकता। कुछ कुछ चीजें जो बाहर से अंदर आ सकता है और अंदर से बाहर जा सकता है, ठीक है ना, उनमें से एक है वाटर। तो ये है plasma membrane. But in plants, ये था एनिमल का, but in plants in addition to the plasma membrane have another rigid outer covering called cell wall. Plant में क्या होता है, ये अगर प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लांट में एक आउटर कवरिंग रहता है, उसको हम बोलते हैं cell वॉल। ये मोर रिजिड होता है। ये सिर्फ ये जो cell वॉल है वो प्लांट में रहता है, ये cell वॉल है, cell वॉल, और ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो ये जो cell वॉल है ये सिर्फ हम प्लांट cell में देख सकते हैं। Plant cell are mainly composed of cellul-, cellulose which provide structural strength of the plant. मतलब जो रिजिडिटी है प्लांट का, जो स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ है वो कौन प्रोवाइड करता है, वो प्रोवाइड करता है सेलुलोज। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में हम जान चुके हैं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन है cell का आउटर मोस्ट, अ, कवरिंग, जो cell का इनर कंपोनेंट है उससे आउटर जो एनवायरनमेंट है उसको अलग रखता है, लेकिन कुछ कुछ चीज आउटर से इनसाइड भी आ सकता है और इनसाइड से आउटसाइड भी जा सकता है। इन प्लांट cell वो जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसके ऊपर से और एक एक्स्ट्रा लेयर है, उसको हम cell वॉल, cell वॉल कहते हैं, जो रिजिड है, ठीक है ना। और प्लांट cell मेनली सेलुलोज से कंपोज होता है, जो प्लांट को एक स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ देता है। देखते हैं इसके बाद, इसके बाद है nucleus. Most important cellular component is nucleus. ये न्यूक्लियस को लेके हम लोग जब cell का इंट्रोडक्शन पढ़ रहे थे तब बहुत सारा चीज पढ़े थे कि न्यूक्लियस की बेस, न्यूक्लियस को बेस करके प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट cell होता है, जिनमें न्यूक्लियस ठीक से ऑर्गेनाइज नहीं रहता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं रहता है, उसको हम प्रोकैरियोटिक cell कहते हैं। जिसके अंदर न्यूक्लियस वेल ऑर्गेनाइज रहता है, न्यूक्लियर मटेरियल जो है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर रहता है, जो साइटोप्लाज्म से सेपरेट रहता है, उसको हम यूकैरियोटिक cell कहते हैं। तो ये है वो nucleus. The most important cellular components centrally local located. Centrally located मतलब कि एक cell के ठीक बीच में होगा। ये cell, इस cell का डायग्राम जो है इसमें ये थोड़ा गलत है, ये थोड़ा और सेंटर में होगा, ये सेंट्रली लोकेटेड है और large in size compare to the other organelles. Obviously ये जो न्यूक्लियस है जो अदर organelles है, जैसे कि साइटो, अ, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया, गोल्गी अपरेटस हो गया, उन सबसे बड़ा है ये nucleus. So large in size in terms of other components, उन जो और कंपोनेंट्स है cell के अंदर उससे ये बड़ा है। ये है न्यूक्लियस और ये है न्यूक्लियस मेम्ब्रेन।
यह है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। ये भी सेमी परमिएबल है, मतलब कि इससे अंदर, इससे भी साइटोप्लाज्म में न्यूक्लियस तो cell के अंदर रहता है, तो cell से न्यूक्लियोप्लाज्म से साइटोप्लाज्म में भी कुछ कुछ चीज जा सकता है और साइटोप्लाज्म से भी न्यूक्लियस के अंदर कुछ चीज आ सकता है। अभी क्या है, nuclear envelope, it composed of two nuclear membrane, obviously composed of two nuclear membrane. Let's see, this is one and inside there is another one, ठीक है। टू न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को मिला के एक न्यूक्लियर एनवेलप बनता है, एनवेलप की तरह है। Covers nucleus and separated from cytoplasm, obviously it covers nucleus and separated from cytoplasm. ये साइटोप्लाज्म है, ये cell न्यूक्लियोप्लाज्म है, तो इनको अलग करता है। Pores are present called nuclear pores which permits transfer of materials from nucleoplasm to cytoplasm. ये जो पोर्स है, पोर्स प्रेजेंट रहता है, इससे क्या होता है, न्यूक्लियोप्लाज्म से साइटोप्लाज्म के अंदर कुछ चीज जा सकता है और साइटोप्लाज्म से न्यूक्लियस, न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर कुछ चीज आ सकता है, मतलब कि ये सेमी परमिएबल है। Nucleoplasm composed of two things, one is nucleolus and one is chromatin material. This is nucleolus. मैं अलग सा एक डायग्राम बनाता हूं यहाँ पे। ये है न्यूक्लियर एनवेलप, इसके अंदर एक स्ट्रक्चर है, इसको हम कहते हैं न्यूक्लियोलस और क्रोमाटिन मटेरियल। ये जो है ये है क्रोमाटिन मटेरियल, क्रोमाटिन मटेरियल। तो न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर टू, दो चीज रहता है, एक है न्यूक्लियोलस और एक है क्रोमाटिन मटेरियल। अभी ये न्यूक्लियोलस क्या है? न्यूक्लियोलस है is a spherical structure, obviously it's a spherical structure, contains 25% of the nucleus. एक न्यूक्लियस इसके अंदर 25% ये न्यूक्लियोलस है। Primary function is to produce and assemble ribosome. Ribosome क्या है? ये प्रोटीन सिंथेसिस में काम करता है।
प्रोटीन सिंथेसिस में काम करता है। सो न्यूक्लियोलस का फंक्शन क्या है? प्रोड्यूस एंड असेंबल राइबोसोम, ये है न्यूक्लियोलस। अभी ये जो क्रोमाटिन मटेरियल है उसका क्या काम है? Entangled mass and thread like structure. Obviously entangled mass मतलब कि एक से एक ऐसे एंटेंगल्ड है, ऐसे एंटेंगल्ड है, एंड थ्रेड लाइक मतलब कि एक थ्रेड की तरह दिखता है ये। ड्यूरिंग cell डिवीजन मतलब कि cell डिवीजन जब होता है, cell जब एक से दो cell चार cell ये बनता है तो क्या होता है, प्री एग्जिस्टिंग जो cell है, मैं हमने पढ़ा है cell थ्योरी में, प्री एग्जिस्टिंग जो cell है उससे डिवाइड होकर बनता है। जब वो cell डिवीजन होता है तब वो क्रोमाटिन, क्रोमाटिन जो मटेरियल होता है, ये जो क्रोमाटिन मटेरियल है, ये क्रोमाटिन मटेरियल क्रोमोसोम में ट्रांसफर होता है। Chromosome, chromosome are like this two rod shape structure, this is called chromosome. हमारा जो biology का MCQ था उसमें हम ये क्रोमोसोम लेके बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। ये है chromosome. Chromosomes are thread like rod shape structure visible under microscope during cell division. जब cell डिवीजन होता है ऐसे रॉड शेप स्ट्रक्चर होता है क्रोमोसोम, जो माइक्रोस्कोप के अंदर ऐसा दिखता है। It contains inheritance character of next generation, मतलब कि ये डीएनए को कैरी करता है, ठीक है ना। ये इनहेरिटेंस कैरेक्टर मतलब जीन, ये डीएनए को कैरी करता है। सो ये है क्रोमाटिन मटेरियल्स। तो न्यूक्लियोलस पता चल गया, क्रोमाटिन मटेरियल्स पता चल गया। उसके बाद क्या है? उसके बाद है साइटोप्लाज्म, मतलब cell का अंदर जो प्लाज्मा है उसको हम साइटोप्लाज्म बोलते हैं। अब ये साइटोप्लाज्म के अंदर जो है सब्सटेंस ऑफ साइटोप्लाज्म, मतलब साइटोप्लाज्म के अंदर जो सब्सटेंस है उसको हम क्या बोलेंगे? उसको हम बोलेंगे साइटोसोल। अभी ये जो साइटो, इसका मतलब है cell और प्लाज्म का मतलब है प्लाज्मा, मतलब कि cell के अंदर जो प्लाज्मा है उसको हम साइटोप्लाज्म बोलते हैं। Parts between the nuclear envelope and the plasma membrane are called cytoplasm. मतलब पार्ट्स बिटवीन न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या है? ये है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। इसके बीच का जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये है साइटोप्लाज्म, ये है cytoplasm. Parts between nuclear membrane and plasma membrane is called cytoplasm. Cell organelles are present in cytoplasm. Obviously cell का जो ऑर्गेनेल्स होता है वो साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट रहता है। cell का ऑर्गेनेल्स में न्यूक्लियस भी एक ऑर्गेनेल्स है, वो भी तो साइटोप्लाज्म में ही प्रेजेंट रहता है ना, लेकिन उसका एक एनवेलप होता है, ये अलग है। Cell organelles are membrane bound small structure, मतलब cell के अंदर जो ऑर्गेनेल्स होता है वो भी एक मेम्ब्रेन बाउंड स्मॉल स्ट्रक्चर ही होता है। ये एक ऑर्गेनेल्स है, ये एक ऑर्गेनेल्स है, ये एक, इन सब में मेम्ब्रेन रहता है, मतलब कि वो साइटोप्लाज्म से अलग हुआ रहता है, सेपरेट रहता है। ये है cell organelles और उसके वो सब एक मेम्ब्रेन बाउंड रहता है।
जैसे कि endoplasmic reticulum, Golgi apparatus, lysosome, mitochondria, plastid, ये सब है cell का एक एक ऑर्गेनेल्स। ये हो गया माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी अपरेटस, वैक्यूल्स, ये सब है cell का डिफरेंट काइंड्स ऑफ पार्ट्स। ये है न्यूक्लियस, ये सब cell का डिफरेंट काइंड्स ऑफ पार्ट्स है या डिफरेंट काइंड्स ऑफ organelles है। अभी देखते हैं endoplasmic reticulum. This is a membrane bound cell organelles, look like a large network of tubes and sheets. This is endoplasmic reticulum जो न्यूक्लियस से लगा हुआ है। ये है एक मेम्ब्रेन बाउंड cell organelles, इसको हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं, E R, endoplasmic reticulum. There are two types of ER, one is smooth and one is rough. Smooth endoplasmic reticulum and rough endoplasmic reticulum, मतलब अंडर द माइक्रोस्कोप, जब माइक्रोस्कोप के नीचे ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को हम देखते हैं, कहीं पे स्मूथ रहता है जो उसका कवरिंग है, और कहीं पे उसके कवरिंग के ऊपर रफनेस रहता है, छोटा छोटा पार्टिकल्स रहता है, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स, उसको हम राइबोसोम कहते हैं। राइबोसोम क्या करता है, हमने पहले ही जाना है, राइबोसोम सिंथेसिस करता है प्रोटीन को, और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करता है, मैन्युफैक्चरिंग फैट मॉलिक्यूल्स और लिपिड, ठीक है ना, फैट मॉलिक्यूल्स को मैन्युफैक्चर करने में endoplasmic, smooth endoplasmic reticulum help करता है। अभी ईआर मतलब कि endoplasmic reticulum serve as a channel for transport of materials between various regions of cytoplasm और बिटवीन साइटोप्लाज्म एंड न्यूक्लियस। मतलब जो साइटोप्लाज्म का वेरियस रीजन है उससे जो मटेरियल्स है वो ट्रांसपोर्ट करने में ये हेल्प करता है। कहां पे ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करता है? न्यूक्लियस के अंदर। और न्यूक्लियस के साइट, न्यूक्लियस का कुछ मटेरियल जो साइटोप्लाज्म में जाना है वो ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के थ्रू ही जाता है। और sometimes smooth endoplasmic reticulums help detoxifying many poisons and drugs. हम लोग कुछ खाते हैं उसके अंदर अगर थोड़ा सा पॉइजन हुआ, मतलब कि वो ज्यादा हार्मफुल नहीं है, थोड़ा सा, अगर हम जो ड्रग्स मतलब कि जो मेडिसिन लेते हैं उसका जो वेस्ट पार्ट है ये सब डिटॉक्सिफाई करने में बॉडी को हेल्प करता है smooth endoplasmic reticulum. So endoplasmic reticulum क्या है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है एक membrane bound tubules like structure जो न्यूक्लियस के सराउंड रहता है, और इसका माइक्रोस्कोप के अंदर अगर देखें तो इसका स्ट्रक्चर टू टाइप्स ऑफ होता है। एक है रफ, मतलब कि उसका जो कवरिंग है उसके ऊपर रफनेस रहता है, उसको हम कहते हैं राइबोसोम्स, जो प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। और एक होता है स्मूथ, जो फैट मॉलिक्यूल्स को प्रोड्यूस करने में या फिर मैन्युफैक्चर करने में हेल्प करता है। कभी-कभी स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम Some kinds of drugs and poisons को भी डिटॉक्सिफाई करने में हेल्प करता है। ये था एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अभी आते हैं गोल्गी अपरेटस। ये है गोल्गी अपरेटस, ये है Golgi apparatus. It is a membrane bound vesicles arranged approximately parallel to each other in a stack called cistern. मतलब एक से अलग ये ऐसे स्टैक होता है कि सिस्टर्न की तरह दिखता है, मतलब कि ये एक सिस्टर्न है, इसको हम कहते हैं सिस्टर्नी, सिस्टर्न्स। फंक्शन क्या है इसका, फंक्शन क्या है गोल्गी अपरेटस का, फंक्शन क्या है? फंक्शन है storage, modification and packaging of products in vesicles. Vesicles के अंदर जो storage, modification of different kinds of products, उसको वो स्टोर करता है, उसको मॉडिफाई करके cell का काम करने का हिसाब से वो बनाता है, इसका फंक्शन है। Involves into formation of lysosome, lysosome formation में हेल्प करता है। अभी ये लाइसोसोम क्या है? लाइसोसोम है it's a membrane bound sac filled with digestive enzymes which are made up of rough endoplasmic reticulum. Lysosome एक मेम्ब्रेन बाउंड सैक होता है। ये अगर cell है, ये अगर न्यूक्लियस है, लाइसोसोम ऐसा होता है, membrane bound sac filled with digestive enzyme, मतलब कि इसके अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम होता है। तो ये क्या डाइजेस्ट करता है? It acts as a waste disposal of the cell by digesting foreign materials as well as worn out cell organelles. Cell organelles मतलब कि cell के अंदर तो ये न्यूक्लियस है, ये लाइसोसोम है, यहाँ पे गोल्गी अपरेटस हो गया, यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, यहाँ पे और वैक्यूल्स हो गया, ये सब जो cell organelles है ये अगर वॉर्न आउट हो गया, मतलब कि ये नष्ट हो गया, खराब हो गया, इसको डाइजेस्ट करने में ये हेल्प करता है, मतलब कि ये एक वेस्ट डिस्पोजल है, मतलब कि cell के अंदर जो वेस्ट है वो लाइसोसोम खा लेता है, simple waste disposal. But sometimes when cell get damage lysosome में बर्स्ट, मतलब कहीं ऐसा होता है कि cell डैमेज हो सकता है, cell डैमेज हो सकता है, अगर एक कट लग गया आपका स्किन के ऊपर तो स्किन के अराउंड जो cell है वो डैमेज होता है। वैसे ही ऐसा कुछ हुआ, अगर cell डैमेज हो गया और लाइसोसोम के अंदर जो डाइजेस्टिव, जो ऑर्गेनेल्स है, जो ऑर्गेनिज्म डाइजेस्टिव एंजाइम है, वो अगर बाहर आ गया तो वो क्या करता है, उसके सराउंडिंग जो एरिया है जो एक्चुअल में अच्छा है, या फिर उसके सराउंडिंग जो cell है जो एक्चुअल में अच्छा cell है, उसको भी डाइजेस्ट करने लगता है, डाइजेस्ट देयर ओन सेल्स। तो lysosome are also called suicide bags, मतलब कि वो खुद से कभी-कभी cell को डैमेज कर सकता है। ये था लाइसोसोम। इसके बाद है mitochondria, the most important part after nucleus, is also known as the power house of the cell. अभी power house of the cell मतलब कि हमको पता चल रहा है नाम से ही कि ये कुछ पावर जनरेट करता है। कैसे?
The energy the energy required for various chemical activity for life are released by the mitochondria in form of ATP, adenosine triphosphate, known as energy currency. Energy currency का मतलब क्या है? करेंसी। करेंसी का मतलब क्या है? करेंसी का मतलब पैसा जो हम यूज करते हैं कुछ खाना खाने के लिए, कुछ खरीदने के लिए। यहाँ पे हम जो पैसा देके जो खाना खाते हैं वो हम डाइजेस्ट करते हैं। डाइजेस्टिव एंजाइम हमारे स्टमक के अंदर जो रहता है, इंटेस्टाइन के अंदर जो रहता है, वो डाइजेस्ट करके उस वहाँ का जो मटेरियल रहता है वो cell के अंदर भेजता है, जहाँ पे cell को एनर्जी मिलता है। वो cell कैसे एनर्जी लेता है? जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो जो खाना हमने खाया वहाँ से जो एनर्जी गया उसको लेके वो क्या प्रोड्यूस करता है? वो एटीपी प्रोड्यूस करता है। वो प्रोड्यूस करता है एटीपी, जो है एडिनोसिन टाइप, जो एक्चुअली में है एनर्जी करेंसी, मतलब cell का एनर्जी करेंसी। हमारा जो करेंसी है वो तो पैसा है, और cell का एनर्जी करेंसी क्या है? वो है एटीपी। कौन प्रोड्यूस करता है? माइटोकॉन्ड्रिया। अभी वो माइटोकॉन्ड्रिया एनर्जी करेंसी प्रोड्यूस करने में उसका क्या है फायदा, क्या है उसका फायदा? है जो एनर्जी करेंसी है वो cell को, cell का जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्शन है, cell का तो सिर्फ एक एक्शन नहीं है, cell का डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्शन है, वो एक्शन करने में cell को मदद करता है। मतलब कि इट्स अ करेंसी, मतलब वो करेंसी दिया फिर वो एक्शन कंप्लीट हुआ। मतलब कि हम पैसा दिया दुकान में फिर खाना मिला, वैसे ही माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एटीपी प्रोड्यूस होता है, वो एटीपी एनर्जी करेंसी की तरह cell का जो और दूसरा फंक्शन है वो कंप्लीट करने में हेल्प करता है। They are called strange organelles because they have their own DNA and ribosomes and able to make their own protein. Mitochondria के अंदर अपना खुद का डीएनए होता है जो खुद का प्रोटीन सिंथेसिस करता है और जिसके अंदर राइबोसोम भी होता है। तो ये है माइटोकॉन्ड्रिया जिसको हम power house of the cell कहते हैं, और माइटोकॉन्ड्रिया एटीपी प्रोड्यूस करता है जिसको हम कहते हैं energy currency of the cell. ये था माइटोकॉन्ड्रिया। इसके बाद आता है vacuoles, storage sac for solid and liquid content. मतलब कि ये अगर एक cell हो गया, ये अगर एक cell है, न्यूक्लियस है, ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ये गोल्गी अपरेटस है, ये vacuoles. Storage sacs for solid and liquid content, इसके अंदर सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, मतलब कि ये स्टोर करता है एक बैग की तरह। बैग में हम पेन, पेंसिल, फोन सब कुछ स्टोर कर सकते हैं, इसके अंदर भी वैसा स्टोर, स्टोर होता है। Small and small in animals, मतलब कि ये जो वैक्यूल्स है ये एनिमल cell में स्मॉल होता है, एनिमल cell में स्मॉल होता है, लेकिन प्लांट cell में ये बिग इन साइज।
ये बड़ा होता है प्लांट cell में। तो small in animal and big in plants. In plant cell vacuoles are full of sap, give rigidity to the cell. हमने पहले ही पढ़ा था जो प्लांट cell है वो रिजिड है, वो ज्यादा स्ट्रांग है, तो स्ट्रांग करने में ये वैक्यूल्स का भी हाथ है, वो उसके अंदर जो सैप होता है वो वैक्यूल्स के अंदर जो सैप होता है वो रिजिडिटी देने में हेल्प करता है प्लांट cell को। अभी जो लास्ट है वो है प्लास्टिड, ये प्लांट cell में सिर्फ पाया जाता है। टू टाइप्स ऑफ प्लास्टिड होता है, एक क्रोमोप्लास्ट एक leucoplast. Chromoplast contain pigments called chlorophyll. अब ये क्लोरोफिल हमको पता है कि ये क्लोरोफिल फोटोसिंथेसिस करने में हेल्प करता है, which is known as chloroplast, ठीक है ना। तो ये था प्लांट cell में ओनली प्लास्टिड पाया जाता है। प्लांट cell में जो टू टाइप्स का होता है, एक क्रोमोप्लास्ट एक leucoplast. Chromoplast contains pigments that chlorophyll which known as chloroplast and important for photosynthesis. So this is the cell organelles lecture and I hope आप सबको समझ में आ गया कि cell organelles क्या-क्या है और उसके अंदर वो क्या फंक्शन करता है। तो ये था cell organelles का function and cell organelles and their function. इससे पहले हम cell का इंट्रोडक्शन पढ़ चुके हैं। अगर आप ये वीडियो पहले देखते हैं तो उस, इससे पहले वो वीडियो देख लीजिए ताकि आपको ठीक से समझ आए कि cell organelles का फंक्शन जो है वो cell क्या है, एक्चुअल में cell क्या है, वो ठीक से आपको समझ आएगा। उसके बाद ये वीडियो देखिए। तो Bodh Arpan को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। So thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।